तो दिख्षे आज हम गोपाल जी की ये वाली ड्रेस बनाएंगे जीरो और एक नमबर गोपाल जी की हमने इस से पहले ये वाली ड्रेस बनाए थी देखेए तो इसमें चोली है वो zero number गोपालची को perfect आती है लकिन बहुत सारे लोगों का कहना था कि एक नमबर गोपालची को पहनाने में थोड़ी से दिकत होती है तो इसमें हमने half double crochet से start किया है तो ये वाली चोली जो है वो हमने 3 औरो double crochet से बनाई है और इसमें थोड़ा सा different किया है उ इसका भी बहुत ही अच्छा आता है थोड़ी से यहां पर लूज होती है लेकिन इससे बड़े वाले गोपाल जी है एजीरो नमबर के है मेरे गोपाल जी तो देखे परफेट इसको भी आती है देखे पिछे से भी बहुत अच्छे से एकजस्ट हो जाती है तो ड्रेस की इसके साथ की केप भी आप यह वाली बना सकते हैं केप तो थोड़ा सा इधर उदर होता है तो भी आजाता है जीरो और एक नमबर को पालची को दोनों को सेम आ जाएगी तो चले बनाना स्टार्ट करते हैं इसमें हम यह वाला ग्रीन लेंगे और एलो तो जो है वही वाला लेंगे तो देखिए कोटन का धागा है इस तरह का बोल आता है देखिए कोई स्पांसर वीडियो नहीं है लेकिन आप बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यह में कहां पर मिलेगा कौन सा वाला धागा है तो यह देखिए यह वाला धागा है गंगा थ्रेड का और एक कोटन का है गर्मियों के लिए special हम इसे बना सकते है गोपाल जी के लिए address देखे online आपको यह कहीं पर भी मिल जाएगा यह कोई sponsor नहीं था देखे 2.5 mm का crochet है देखे पास से अब हम यहाँ पर chain बनाएंगे इस तरह से पहले तो नौट लगा देंगे धागे में और फिर chain बनाएंगे एक दो तीन चार पाँच कि छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा और चौदा टोटल हमने चौदा चैन बनाई 14 इसमें से हमें तीन स्किप करनी है देखे तीन स्किप करके चौथी वाली चैन में डबल क्रोशा बनाएंगे ऐसे फिट से सेम प्लेस पर दूसरा एक ही चैन में हमने दो बार बनाया डबल क्रोशा ही बनाना है हमें और हर एक चैन में हम डबल क्रोशा ही बनाएंगे दो दो बार सेम चैन म दो दो बार हमें बना लेना है तो हमारी ग्यारा चेन में दो दो बार बनेगा तीन चेन हमने स्किप कर दी है तो ग्यारा चेन में दो दो बार मतलब हमारा 22 होगा 22 देखे इस तरह से हर एक चेन में दो दो बार बना लेज़े तो पहली रो में हमारे पास 22 डबल क्रोशे आने चाहिए तो दिखे हर एक चैन में हमने दो दो बना लिया और अब हम यहाँ पर तीन चैन ले करके पलड देंगे ऐसे और फिर लूप लिया और इसी के नीचे ने बनाएंगे नेक्स्ट वाली के अंदर दो बार डबल क्रोश्या एक और यह दो देखे और फिर नेक्स्ट वे एक बार फिर से नेक्स्ट वे एक बार दो चैन में हमें एक एक करना है और तीसरी चैन में सेम पलेस पर दो बार बनाना है देखे ऐसे, ऐसे, दो चेन में एक-एक, और तीसरी में दो, फिर से दो में एक-एक, तीसरी में दो, और शुरू में पहले हमने दो बनाया, तीन की चेन के बाद, फिर देखे एक बार और नेक्स्ट में एक, फिर से नेक्स्ट में एक, दो चेन में एक-एक हो गया, और अब दो बार, सेम चेन में दो बार, ऐसे, तो दूसरी रो कम्पलीट होने के बाद हमारे पास 28, 28 डबल क्रोशे आ जाएंगे, तो दिखे, राउंड कम्पलीट हो गया, आकरी में हमारे पास 2 में 1 एक आये हैं, यहां पर हमारे 2 आये थे, तो आकरी में 2 में 1 एक आये, तो और इसी के उपर तो यह हमारा डबल क्रोशे के उपर तीन चेन है नेक्स्ट वाले के उपर एक डबल क्रोशे दो तीन चार और यह पांच सोरी हमें तीन की चेन को साथ में गिन करके पांच बनाना है देखे तीन की चेन को साथ में गिन करके पांच हो गए चार डबल क्रोशे अब हमें पांच चेन स्किप करनी है बाजू के लिए जो हॉल बनाते है इसके लिए एक दो तीन चार और पांच पांच छोड़ करके छठी वाली के अंदर हमने डबल क्रोश्या बनाना है एक बनाया दो तीन चार पांच छे साथ और आठ आठ बार हमने आगे वाली डबल क्रोश्या बनाया देखे फिर से पांच छोड़ देंगे एक दो तीन चार पांच छठी वाली के अंदर डबल क्रोश्या ऐसे फिर से पांच बार हमारे आएंगे उस साइड जैसे हमने पांच बार लिया था वैसे इस साइड बनेगा तीन चार और ये पांच ऐसे देखे तो यह हमारी चोली, इतनी सी बन जाए तब आप गोपाल जी को पहना करके देख लिजे, तक हमें पता चले कौमियाँ जादा करने का देखिए, बहुत ही अच्छी फिटिंग आती है, और चोली भी बहुत ही अच्छी बनी है, जब इतनी सी चोली हमारी बन जाती है, तब हम गोपाल जी को पहना करके देख लेंगे, ऐसे, देखें, अच्छे से ये चोली आ गए है, थोड़ी सी बड़ी होती है, लेकिन एक नमबर गोपाल जी को बड़े आराम से आ जाएगी, देखें, तो अब इससे आगे हम बना लेंगे, अब हमने यहां से पलट देना है, तो एक चेन लेंगे और इसके आगे यहां पर एक सिंगल क्रोशा बनाएंगे, अब हमने हर एक चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशा बनाना है, देखें, शुरू में ही बना दिया, आखरी राउंड में हमारे पास 18 है 5 यहाँ पर थे 5 यहाँ पर थे 10 और 8 यहाँ पर बनाए तो 18 हो गए 18 तो 18 के उपर 18 सिंगल क्रोशे हम इस तरह से बना देना है ऐसे वापस से एक रो हम सिंगल क्रोशे की बनाएंगे तीनो रो हमने डबल क्रोशे की बनाई है लेकिन हमारे में भी आपको आगे दिखाती हूँ कि हमारा जो नेक वाला लाइन होता है वो हमने राइट साइड से बुना होता है तो वो हमें पहनाने के बाद राइट साइड आये उसकी इसलिए हमने दो सिंगल क्रोशे की रो बनाई है अगर आप चाहे तो एक हाप डबल क्रोशे की रो भी बना सकते है या तो एक डबल क्रोशे की रो थोड़ा सा छोटा रख करके डबल क्रोशा बना दीचे तो भी चलेगा लेकिन देखिए यहां से हमारी दूसरी रो स्टार्ट होती है मैं अभी आपको दिखाती हूँ किस तरह से राइट साइड आती है हमारी देखिए और एक चेन में एक एक बार सिंगल क्रोश्या यह दूसरी रो है हमारी तो राउंड कम्प्लिट कर दीजिए तो दिखिए राउंड कम्प्लिट हो गया अब हम राउंड को जोईट कर देंगे यहां पर पहले सिंगल क्रोश्या की चेन में डाल करके स्लिप स्टिच चे राउंड को जोईट कर देंगे तो दिखिए चो ली हमारी इस सरह से जोइट हुई है तो यह पहली जो रोव है वह right side बाहर के side आई है अगर हम एक ही रो single crochet की बनाते तो इस side से यह वाली altri side बाहर, आती इसलिए हमने दो सिंगल क्रोशे की रोव बनाई है पलट कर वापस से एगवार इस तरब से उस तरब गए ताकि ये हमारा राइट साइड जो है वो बाहर के साइड आ जाए देखे स्लिप स्टिच है हमने जोइट कर दिया अब आगे और बाजू तक हमें स्लिप स्टिच करतेज़ाना है तीन, चार, और एक पाँच देखे बाजू के हळ तक हमने स्लिप स्टिच किया अब यही से हम घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे तीन चेन लियव, सेम प्लेस पर डबल क्रोशे देखे ऐसा है हर एक chain में हमने दो दो बार double crochet बनाना है ऐसे करके round complete कर दीजे दिखें हर एक chain में दो दो बार double crochet तो दिखें round complete हो गया है हर एक chain में दो दो बार और अब हम पहले double crochet की chain में डाल करके slip stitch round को joint कर देंगे ऐसे और अब वापस से दूसरा round start करेंगे तीन chain बनाई इसी के अंदर डाल करके और एक बार double crochet बनाया फिर next में एक बार बनाया देखें फिर से next में same chain में दो बार बनाएंगे एक chain में एक बार और एक chain में दो बार अब हमें round को इस तरह से करना दिखें शुरू में दो बनाया फिर एक फिर दो फिर से next में एक फिर से next में दो तो इसी तरह से round complete कर दीजे ऐसे दूसरा round complete हो गया पहले double crochet की chain में डाल करके slip stitch से round को चोहल्ट कर देंगे वापस से 3 chain लेंगे और इसी के अंदर डाल करके double crochet बनाएंगे तो एक ही chain में दो बार श्यूम ही बना दिया और अब हमें next में एक बार बनाना है फिर से नेक्स्ट में एक बार फिर से नेक्स्ट में एक बार तो अब हमने तीन चेन में एक एक बनाया और देखे और फिर टोथी वाली चेन में दो बार बनाएंगे अगर आपको ऐसा लगता है खिचा वाता है तो आप दो में एक एक बनाएं और तीसरी में दो बना दीजिए लेकिन मैंने एवाली ग्रीन में भी इसी तरह से बनाया है देखे तीन चेन में एक एक और चोथी चेन में दो तीसरी रो में हमने इस तरह से ही किया है क्योंकि हमारा ज्यादा होता था अमारा बीच में से केरा मुड़ता था तो उमने इस तरह से ही बनाया देखे, तीन चेन में एक एक और चोथी चेन में दो बार तो इस राउंड को भी इस तरह से ही complete करेंगे, देखे, next में दूसरा वाला है एक बार तीसरा वाला भी एक बार, देखे, तीन चेन में एक एक किया, अब चोथी वाली चेन में, सेम चेन में दो बार एक किया, सेम प्लेस पर दूसरा ऐसे, तो राउंड complete कर दीजे, और इसके बाद हमने चोथा राउंड बनाया है, उसमें हमारी चार चेन यूज होती है तो जब हम सिंगल क्रोशे की रो बनाएंगे तब हमें एक्जेस्ट करके बनाना है गिन करके बनाना है एक पेटन में हमारे चार डबल क्रोशे सोरी, चार चेन यूज होगी तो ये रो हमने चार बनाई है दबल क्रोशे की इसके बाद एक हमने सिंगल क्रोशे की बनाई है तो देखे मैं आपको सिंगल क्रोशे की रो सोरी पहले डबल क्रोशे की कम्प्लेट करके दिखा देती है तो देखे राउंड कम्प्लेट हो गए है चार राउंड हमने डबल क्रोशे के बना लिए और अब हम हम पहले double crochet की chain में डाल करके slip stitch कर देंगे फिर एक chain लेंगे अब हमने single crochet बनाना है देखे यहां पर हमने 4 chain में एक-एक किया पांच में में बढ़ाया अब हम 5 single crochet एक-एक करेंगे और छठी वाली में दो बनाएंगे देखे ऐसे और एक chain में एक-एक बार single crochet बनाना है हमने ऐसे देखे दो चर पांच बन गया अब छठी वाली chain में same place पर दो बार इस तरह से एक हमने single crochet की रोव बनानी है एक next में दो next में तीन next में चार next में पांच और next में same chain में दो बार तो इस सरा से करिए पांच chain में एक-एक और छठी वाली में दो तो दिखे राउंड complete हो गया है और अब हम यहाँ पर joint नहीं करेंगे थोड़ा सथा का लंबा रख करके ऐसे ही हम थागे को काट देंगे और यह हमने चार-चार करके गिन लिया है चार-चार का जूत बना करक दो हमारे चारा होते थे तो दिखें यहाँ पर दो जगह पर बढ़ाया नहीं तो यह हमारा एकजेस्ट हो गया तो इस तरह से आपको एकजस्ट कर लेना थे कि थागा हमने निडल में पीरो लिया है अब हमने इस तरह से इसको देखें दोनों में से नीचे से निकाल देना ह इस तरह से इसे करके निकाला और यहाँ पर हम इसके अंदर से दिखे बेक लोप में यह यहाँ पर चो आखरी चेन थी इसका बेक लोप उठाएंगे ऐसे ऐसे कर देना है तो इस दम हमारी चेन सी बन जाती है दिखे कहीं पर भी पता ने चलेगा कि हमारा राउंड कहाँ पर कंप्लेट हुआ है दिखे तो इस तरह से अब हम इसे इस दागे को इधर उधर खुमा लेंगे फिर एक्स्ट्रा धागा काट देंगे तो दिखे अब हम यह वाली पैटन बनाएंगे इसके लिए पहले तो हम लूप बना लेंगे और यहां पर से ही हम धागे को स्टार्ट कर देंगे दिखे जो सिंगल क्रोश्या है हमारा उसके नीचे जहां पर हमने डबल क्रोश्य की चैन में डाला था सिंगल क्रोश्या बनाने के लिए इसमें डालना है हमें दिखे यहाँ पर उपर वाली chain में नहीं डालना है नीचे डालना है ऐसे इस तरह से थुदा सा लंबा loop करके लेंगे और फिर next वाले वल के अंदर डालेंगे ऐसे फिर से next वा लेवल के अंदर डालेंगे तो दिखे तीनों के अंदर इस तरह से डालना है फिर एक साथ निकाल देना है फिर एक, दो, तीन और चार चैन बनानी है फिर लूप लेना है और इसके दो लूप में देखे यहाँ पर जो पहला है इस तरह का दो लूप उसे उठाना है और इसके अंदर डबल कुरूशा बनाना है और इसे भी थोड़ा सा लंबा रखना है हमें देखे थोड़ा सा बहुत ही कम रखा है हमने लंबा रखना है हमें लूप यहाँ पर डालना है नीचे की और देखे यहाँ पर नहीं लेना है सीधा नीचे से यह निकालना है दूसरा और यह तीसरा देखे तीन हो गया और अब हम इन सभी को एक साथ निकाल देंगे निकालने के बाद एक, दो, तीन और चार चैन बनानी है लूप लेंगे और यह जो पहली चैन हमने ली है इसके दो लूप यहाँ पर इस तरह से दिखाए देंगे देखे ऐसे, दो लूप में डाल करके ऐसे डबल क्रोशा बनाना है एक, दो, और यह तीन, तीन बार हमने इस तरह से डबल क्रोशा बनाना है ऐसे, तीन बार बना दिया, अब हमने यहाँ पर एक बार स्किप करना है देखे, एक जो सिंगल क्रोशा है वो स्किप करना है और इसके, नेक्स्ट वाले के अंदर, ऐसे करके वापस से, तीन लूप बनाने है एक, नेक्स्ट में दूसरा, और नेक्स्ट में तीसरा ऐसे, फिट सभी लूप को एक साथ निकाल देना है फिट से, एक, दो, तीन, और चार चैन लेनी है लूप लिया इस दो लूप को उठाना है देखे ऐसे और इसके अंदर तीन वर डबल क्रोशा एक दो और ये तीन वापस से हमने यहाँ पर से उठा लेना है तो एक हमें स्किप करना है यहाँ पर और नेक्स्ट वाले के अंदर डाल करके एसे ही ले लेंगे देखे एक हम स्किप करेंगे एक नेक्स्ट में दो और नेक्स्ट में तीन सभी धागे को एक साथ निकाल देना है फिर एक, दो, तीन, चार फिर से लूप लेंगे और यह जो पहला है हमारा इसके नीचे इस तरह के दो दिखाए देते हैं इसके अंदर डालेंगे और यहाँ पर डबल क्रूशा बनाएंगे एक, दो, और यह तीन तीन बार हमने डबल क्रूशा बनाया फिर से यहाँ पर एक यह वाला स्किप कर देंगे और नेक्स्ट में इसी तरह से करेंगे एक, फिर से नेक्स्ट में डालेंगे दो फिर से नेक्स्ट में तीन इसी तरह से निकाल देंगे तो ऐसे हैं एक, दो, तीन और चार ऐसे हैं हमारी पूरी रो कम्प्लीट होगी इसके अंदर तीन बार डवल क्रोश है एक, दो, और एक, तीन फिट से एक को स्किप करना है और इसके अंदर डाल करके एक, दो, और एक, तीन सभी थागे एक साथ निकाल देंगे वापस से चार बार चेन बनाएंगे तो ऐसे ही आप पूरा राउंड कम्प्लीट कर दीजे तो दीखे राउंड कम्प्लीट होने को आया है और आखरी बार है हमारा ये तो इससे हम और ये तीन सभी को एक साथ निकाल देंगे एक, दो, तीन और चार चार बार चेन लेली इसी के अंदर तीन बार डवल क्रोश है करेंगे और अब हमने यहाँ पर जोईट करना है राउंड को कम्प्लीट हो गया यहाँ पर देखे बीच में डालेंगे और यहाँ पर स्लिप स्टिच करतेंगे और फिर धागे को खेंच करके थोड़ा सा लम्बारक करके काट देंगे और इसे निडल में पिरो करके पिछे की और इधर उधर खुमादेंगे तो देखें ड्रेस बन गया और अब हम slip stitch की रोव बनाएंगे देखें इस आगे को भी फिर बाद में ले लेंगे यहाँ पर क्रोशे को डालेंगे और इस एलोध आगे में से ही हमें slip stitch का रोव बनाना है इसे हमने इस तरह से लूप बना देना है और नीचे से क्रोशे के निकाल देंगे और next वाले वाल के अंदर डालते जाना है देखें ऐसे फिट से next वाले वाल के अंदर डाला ऐसे slip stitch करनी है हमें नीचे से हम क्रोशे में थागे को लेंगे और ले करके उपर आएंगे और इस तरह से निकाल देंगे ऐसे प्रोशे में से ले करके उपर की और निकाल देना है ऐसे एकदम लूज आज से slip stitch बनाना है देखें ऐसे इस तरह से next वाले होल के अंदर डालते जाएंगे देखें एक के बाद एक जो हमारा होलाता है इसके अंदर डालते जाएंगे और ऐसे ही slip stitch की पूरी रो कमप्लीट कर देंगे तो दिखें रो कमप्लीट हो गए इसे भी थोड़ा सा धागा लंबा रख करके काट देंगे धागे को निडल में फिरो लिया अब जो पहली हमने चेन ली थी इसके दोनों धागे क दोनों लूप जो है उसके नीचे से हमें निडल को निकालना है इस तरह से इसे निकालना और एसे किया और अब आखरी वाली जो चेन है इसके बीच में से नीचे की और निकाल देना है तो ये हमारी चेन बन जाएगी देखें कहीं पर भी पता ने चलेगा कि हमारा प्लेट हुआ है देखे और अब हम इस थागे को इधर उदर घुमा करके फिट धागा काट देंगे और इस थागे को भी नोट लगा देंगे तो देखे ड्रेस बन करके रेडी है बहुत ही प्यारी लगती है और आपको ए वीडियो कैसा लगा वो हमें कमेंट करके जरूर बत जाना और अब हो पुपाल जी को इस तरह से घ्रेस बनाते है वह भी देखले चें देखे इस तरह से उपर से हम पहले तो पेर डाल देंगे एस अपर यहां से नीचे वाला जो हाथ है वह डाल देंगे पैर और फिर ये वाला हाट डाल देंगे ऐसे तो इस तरह से हमें गोपाल जी को ट्रेस पहनानी चाहिए तो हमारी ट्रेस भी खराब नहीं होगी और गोपाल जी को भी कोई दिक्कत नहीं होगी देखें ऐसे देखें बहुत ही प्यारे लगते हैं गोपाल जी तो आशा करती हूँ आपको मेरा सिखाने का तरीका समझ आ रहा होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू मैं बेल आ बाभब है